नमस्कार नेशनल खबर नायन में आप सभी दर्सकों का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ जीतन मौर्या आईट डालते हैं उत्तर प्रदेश के इस खास खबर पर एक नजर खबर आजम गर्जन पसे हैं जहां कुछ दिन कोर महराज गंज उंतरगत खाद और रसद विभाग पर सरकारी धान लादकर हर्दोई की गल्ला मंडी में काला बजारी करने का आरोप सामने आया था आपको बता दे हर्दोई पुलिस ने तत्परता दिखाते हुए सरकारी धान जही ड्राइवर को गरफतार कर लिया जिसके बारे में जानकारी देते हुए त्रक्चालक ने बताया कि उसने महराज गंज खाद एवं रसद विभाग की विप्लन केंज से धान लोड कर हर्दो पुलिस द्वरा काला बजारी करते हुए पकड़ा गया जबकि FIR हर्दोई कोतवाली के बजाए महराज गंधारे में दर्च किया गया था महराज का अंतरगत खाद और असर विभाग पर इसके पहले भी 120 बोरी की काला बजारी करने का आरोब लग चुका है जिसका आज तक खुलासा नहीं हो पाया है वह इस मामले में ड्राइवर एवन मिलर पर ही कारवाई हुई है जबकि विभाग के सभी कर्वचारी वाधिकारियों को बड़ी कर दिया गया है जबकि 630 बोराधान क्रेकेंद्र से दो दिन में लादा गया जिसका फोटो वीडियो भी वायरल हुआ था एसे में सवाल या उड़ता है कि बिना विभाग के मिली भगत के कैसे सरकारी बोरी में 330 बोराधान आजमगर से हर्दोई गल्ला मंडी पहुँच गया बार बार विभाग पर आरोप लगाना कहीं न कहीं या सावित हो रहा है मामले की लिपा पोती कर मुख अभ्यूटो पर कारवाई की बचाय उन्हें बचाने की कोशिस की जा रही है अब देखना है कि इस मामले बर आगे क्या कारवाई होती है आजमकर जनपस से जितेन मौर्या की रिपोर्ट नंबर तो हुए प्रभुनाथ को गुह नहीं कर दिया वह जो पर वुनास है उसी का माल वहीं नहीं भेजा है उसी नहीं बहेजा है उसी नहीं ने अधी मेलादा है पर्खी बार के अदलब वो जैसे मोटा महीन नसा दोनों थानमाल तो नसा महीन नसा धान सारा लदा है महीन लदा है क्या करके कैसे चेक हुआ है पर्खी लगा के पर्खी लगा के चेक हुआ है पूरा धान इसमें महीन लदा है हाँ इसमें कहां खड़े हो हर्दोई के बजार है क्या चीज़े मंडी है हर्दी मंडी में आया है वह बचने के लिए कर आये हो हैं बचने के लिए कर आये हो वहां से हम सरनसा दुकान फिलाएं अच्छा